नमस्ते, प्रणाम, हार्दिक अभिनंदन। आप सुन रहे हैं Sootji Boley. इस वाचक कन्या का नाम Ishita है और आज के एपिसोड का नाम है जग जग में जगन्नाथ। लास्ट एपिसोड में मैंने आपको जगन्नाथ भगवान के महात्म्यम के बारे में बताया था, पर इतनी सारी कथाएं और इतनी सारी बातें रह गई थी कि मैं फिर से आ गई भगवान के महात्म्यम का गुणगान करने के लिए। तो आज की कथा में सूत जी कहते हैं कि वाल्मीकि जी की रामायण के 108वें सर्ग के 28वें श्लोक में श्री राम विभीषण को कहते हैं कि विभीषण, हमारे इक्ष्वाकु कुल के इष्ट देवता जगन्नाथ भगवान हैं, तो तुम उनकी आराधना करते रहना। उन्होंने अभी अर्धावतार लिया है और श्री कृष्ण के आने के बाद वो पूर्ण रूप से जाने जाएंगे। तभी तो मैंने आपको लास्ट टाइम कहा था कि पुरुषोत्तम भगवान का जगन्नाथ रूप सिर्फ भाई बहनों तक सीमित नहीं है, वो भगवान की त्रिगुणात्मक शक्ति है। वो इस पूरे universe की लौकिक और आध्यात्मिक यानी कि कॉस्मिक और स्पिरिचुअल फंक्शनिंग और फाउंडेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। अब इससे पहले मैं बताऊं कैसे, मैं ना आपको छोटी छोटी सी लीलाएं सुनाती हूँ। तो आपको तो पता ही होगा कि Sheshnaag जी ने त्रेता युग में लक्ष्मण जी का अवतार लिया था, बट वो थोड़ा सा ना रिग्रेट करने लगे थे कि मैं छोटा भाई था, इस वजह से मैं प्रभु को कुछ कह नहीं पाया। अगर मैं बड़ा भाई होता और उनको कहता कि देखो वन में मत जाओ, तो वो नहीं जाते और ये सब होता ही नहीं। तो इस बार Sheshnaag जी मेक श्योर करते हैं कि मैं है ना भगवान के अगले अवतार में उनका बड़ा भाई बनूंगा ताकि उनकी रक्षा अच्छे से कर सकूं। तो ये बात है द्वापर युग की, जब कंस ने अपनी बहन देवकी और उनके पति वसुदेव को अपना बंदी बना लिया था। तो कंस के दुराचार को सहते सहते सब लोग बहुत परेशान हो गए थे और उसके लिए एक आकाशवाणी हुई थी कि तू इतना पापी है, वील मेक श्योर कि जो तेरी बहन देवकी है उसके आठवें बच्चे से ही तेरा वध होगा। तो कंस बहुत प्रैक्टिकली ये आकाशवाणी सुनने के बाद अपनी बहन और उनके पति को अपना बंदी बना लेता है और कारावास में डाल देता है और बहुत कन्वीनियंटली उनके बच्चों की मृत्यु करना शुरू कर देता है। जब उनके छह बच्चों की मृत्यु कॉन्टिन्यूसली होती है तो देवकी तो बहुत ज़्यादा डिसहार्टेंड हो जाती हैं। तो प्रभु ये सब देख रहे होते हैं। तो भगवान विष्णु अपनी देवी कल्याणी योग माया से कहते हैं कि देवी, तुम पूरे जगत पर ये उपकार करो और देवकी के वूम में जो उनका सातवां बच्चा है उसको वहां से निकाल कर वसुदेव की दूसरी पत्नी जो कि गोकुल में रहती है रोहिणी, उनके वूम में स्थापित कर दो। तो योग माया अपनी माया दिखाती है और भगवान के कहे अनुसार वो काम करती है। तो जब उस बच्चे को देवकी के वूम से निकाल कर रोहिणी माता के वूम में स्थापित किया जाता है, इस एक्शन की वजह से उनका नाम पड़ता है संकर्षण।
क्योंकि वो भगवान से पहले आते हैं और लोक रंजन के कारण से आते हैं, उनका नाम होता है राम। और क्योंकि वो बलवानों में सबसे श्रेष्ठ होते हैं, उनका नाम होता है बलभद्र। तो ऐसे होता है द्वापर युग में Sheshnaag जी का अवतार, यानी कि श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम बलभद्र संकर्षण का जन्म। अब बाल गोपाल के जन्म की कथा तो बचपन से सभी सुनते आ रहे हैं कि कैसे कारावास के सारे दरवाजे खुल गए, वासुदेव जी यमुना नदी पार कर कर नंद बाबा के यहाँ गोकुल में उनको छोड़कर आए और उनकी बेटी वापस लेकर आए। पर इससे पहले एक छोटी सी डिटेल और थी कि जब भगवान ने अपने आप को बाल स्वरूप में प्रकट किया, उससे पहले वो देवकी और वसुदेव को अपने दर्शन देते हैं और उन्हें याद कराते हैं कि पिछले जन्म में वो कौन थे कि भगवान ने उनके यहाँ जन्म लिया। तो वो कहते हैं कि वसुदेव, तुम सबसे पहले थे सुतपा नाम के प्रजापति और देवकी माता तुम थी पृश्नि। आप दोनों ने मिलकर इतना भयंकर तप किया था, फलस्वरूप जब मैंने आपसे कहा कि आप कुछ भी मांग लो तो आप मोक्ष मांग सकते थे, क्या क्या नहीं मांग सकते थे, पर आपने मांगा कि मैं आपके यहाँ पुत्र बन के आऊँ, तो मैं पृश्नि गर्भ नाम से आपका पुत्र बना था। उसके बाद त्रेता युग में वसुदेव आप बने थे ऋषि कश्यप और देव की माता आप बनी थी अदिति। तो मैंने अपना वामन अवतार आपके घर में लिया था और अब द्वापर युग में मैंने फिर से आपके यहाँ जन्म लिया है। जैसे ही भगवान ये कहते हैं तो देवकी वसुदेव उनके चरणों में उनका नमन करते हैं, नाना प्रकार की स्तुति करते हैं और भगवान अपने बाल स्वरूप में प्रकट होते हैं। सारी विपत्तियां हटती चली जाती हैं और वसुदेव जी भगवान को लेकर पहुंचते हैं गोकुल और वहां से नंद बाबा की बेटी को लेकर आते हैं और उनको वहां छोड़कर आ जाते हैं। जैसे ही वसुदेव वापस कारागार में पहुंचते हैं, सब कुछ बैक टू नॉर्मल हो जाता है। उस बच्ची की रोने की आवाज़ सुनकर कंस आता है भागा भागा कि चलो अब तो सारा खेल खत्म करते हैं, मेरी टेंशन खत्म करते हैं। तो वो जैसे ही कंस उस बच्ची को उठाता है और उसको मारने के लिए जाता है, वैसे ही उस बच्ची में से निकल कर योग माया सामने प्रकट हो जाती है। कहती है कि सुन, तू तो गया, तेरे को मारने के लिए जिसको पैदा होना है वो हो चुका है, अब तू कुछ भी नहीं कर सकता। तो योग माया तो वहां से चली जाती है और बाद में वही योग माया भगवान की छोटी बहन सुभद्रा बनकर आती है। तो ये सब सुनने के बाद जो कंस है वो अपनी प्लान स्कीम बनाना शुरू कर देता है। भिन्न भिन्न प्रकार के राक्षसों को भेजता है कृष्ण जी के पास और कृष्ण जी अपने प्यार से सारे के सारे राक्षसों का उद्धार कर कर उनको भेज देते हैं ऊपर। तो खैर कंस के साथ क्या हुआ वो तो सबको पता है, तो द्वापर युग में जगन्नाथ भगवान का प्रादुर्भाव ऐसे हुआ था। मैंने आपको लास्ट एपिसोड में ये बताया था कि राजा इंद्रद्युम्न के पास तट पर तैरती हुई एक दारू यानी कि एक लकड़ी आई थी। तो काफ़ी लोगों ने मुझसे ये पूछा कि एक दारू ही क्यों? तो आप ये सोचिए कि हमारे पुराण इतने ज़्यादा विस्तृत हैं कि उनमें इस बात का भी जवाब दे रखा है, क्योंकि जगन्नाथ भगवान सारे दर्दों का विदारण करते हैं और अखंड आनंद प्रदान करते हैं, इसलिए उनको दारूमयी कहा जाता है। स्कंद पुराण के अंदर एक पुरुषोत्तम महात्म्यम है, उसमें पुरी के भगवानों का पूरा महात्म्यम दे रखा है। इवन ये तक दे रखा है कि भगवान अपने रूपों को किस कलर में चाहते थे। तो भगवान कहते हैं कि जो बलभद्र होंगे वो श्वेत वाइट रंग के होंगे, जो सुभद्रा होंगी वो येलो कलर की होंगी, कृष्ण भगवान खुद काले रंग के होंगे और उनका सुदर्शन चक्र लाल रंग का होगा। अब मैंने आपको ये बोला कि जो जगन्नाथ रूप में भगवान है वो कॉस्मिक और स्पिरिचुअल फंक्शनिंग को रिप्रेजेंट करते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कैसे। जगन्नाथ भगवान की त्रिगुणात्मक शक्ति तीन गुणों को रिप्रेजेंट करती है और Ratnatraya को रिप्रेजेंट करती है। Ratnatraya are basically three gems, तीन ऐसे रत्न जो आपको लिबरेशन की तरफ लेकर जाते हैं। अब बड़े भाई साहब बलभद्र का रंग है सफ़ेद और वो रिप्रेजेंट करते हैं सत्व गुण को। अब आप खुद सोचिए, जो बहुत सात्विक प्रवृत्ति का इंसान होता है, जिसमें सतोगुण भर भर के होता है, वो सिर्फ परमात्मा को ही देखता है, परमात्मा को ही सुनता है और उनसे ही बात करता है। तो this represents a never dying faith, कभी ना ख़त्म होने वाला विश्वास, जो कि Ratnatraya का पहला जेम होता है, that is सम्यक दर्शन। और इसी वजह से संकर्षण जी को चारों वेदों में से ऋग्वेद से दर्शाया जाता है। अब सुभद्रा जी हैं योग माया रजोगुण से संपन्न, इनको Ratnatraya के दूसरे रत्न सम्यक ज्ञान से दर्शाया जाता है और ये चारों वेदों में से यजुर्वेद है। इनका रंग बहुत ही मीठा पीला प्यारा सा है, बिल्कुल अनएडल्ट्रेटेड, बिना किसी मिलावट के। और इनको सम्यक ज्ञान से इसलिए दर्शाया जाता है क्योंकि योग माया ही ये प्रकृति है, ये माया है जो कि हम अपने आसपास देख रहे हैं। और योग माया तुम्हें ऐसा ज्ञान प्रदान करती है कि ये माया, ये प्रकृति तुम्हें है ना बिल्कुल बॉदर नहीं करती, तुम सिर्फ डायरेक्टली परमात्मा से जाकर मिलते हो और उनको ही देखते हो। तो इस वजह से ये सम्यक ज्ञान यानी कि the right knowledge को रिप्रेजेंट करती हैं। अब सम्यक चरित्र के भंडार हैं हमारे प्यारे सावले सलोने कृष्ण जी, जो कि चारों वेदों में से सामवेद को रिप्रेजेंट करते हैं। जगन्नाथ रूप में भगवान का जो रंग है वो काला होता है और वो तमस गुण को रिप्रेजेंट करते हैं। अब आप खुद सोचो कि आप काले रंग में जितना भी कोई रंग मिला लो वो टस से मस नहीं होता। वैसे ही भगवान इस पूरी दुनिया की टॉक्सिसिटीज़ को अपने अंदर अब्जॉर्ब करते हैं, गाली गलौज को, बुरे कर्मों को अपने अंदर एब्जॉर्ब करते हैं और हमें एक बहुत बढ़िया सी दुनिया देते हैं कि तुम खुश रहो।
भगवान का सुदर्शन चक्र अथर्ववेद को रिप्रेजेंट करता है। और अब आप ये मत कहना कि मैंने आपको कुछ बताया नहीं जगन्नाथ भगवान के बारे में। आज के लिए बस इतना ही। May the Shakti be with you.